उससे पहले आपको सुनवाते हैं मुख्यमंत्री bhupesh baghel ने मतदान से पहले Bansal News पर सबसे पहले क्या कुछ कहा, खास बातचीत की हमारे स्टेट एडिटर आदित्य नामदेव ने।
bhupesh baghel जी, मैं सीधा उनके पास चलता हूँ। Chattisgarh में हमने देखा सर, मरवाही जिला बना, उसके बाद वहाँ चुनाव हुआ, कांग्रेस की जीत हुई। इस जिले को बनाने की आपने घोषणा की, जैसे ही 16 तारीख को रिजल्ट आएगा 17 तारीख को आप जिला बनाएंगे। उसके बाद मुद्दे, बाकी मुद्दों से बड़ा ये मुद्दा पूरे खैरागढ़ में देखने को मिल रहा है।
देखिए, ये भावनात्मक मुद्दा है और खैरागढ़ के लोग बहुत लंबे समय से वो मांग कर रहे थे। वहाँ तो गंडई को तहसील बनाने के लिए लोगों को आंदोलन करना पड़ा, लाठियाँ खाए, जेल भी गए। लेकिन पिछली सरकार में रमन सिंह जी ने कभी उसको जिला का सम्मान नहीं दिया और ये जनभावना को ध्यान में रखते हुए हमने इसको घोषणा पत्र में शामिल किया कि जिला हम बनाएंगे और 24 घंटे के अंदर में बनाएंगे। तो एक ज़बरदस्त उसे लहर पैदा हुई है, लोगों को उम्मीद। और सबसे बड़ी बात यह कि हमारी सरकार के बातों पर लोग विश्वास करते हैं कि क्योंकि जो हमने कहा वो किया, चाहे वो ऋण माफ़ी की बात, जैसे 10 दिन में राहुल जी ने कहा था 10 दिन के अंदर भी ऋण माफ़ करेंगे, हम दस, दस घंटा भी नहीं लगाए, 2 घंटे के अंदर भी ऋण माफ़ किए थे, 2500 रुपये क्विंटल में धान खरीदी की बात। तो वैसे जो जो वादे हम लोगों ने किए थे वो सब बड़े वादे सब लोग हम लोगों ने पूरे कर दिए। तो लोगों को विश्वास है कि ये सरकार ये जो कहती है, ये पार्टी, कांग्रेस पार्टी यहाँ जो कहती है वो करती है।
भारतीय जनता पार्टी के जो उम्मीदवार हैं कोमल जंघेल, वो चुनाव लड़ते वहां दिख रहे हैं, ऐसा भारतीय जनता पार्टी का कहना है। लेकिन यशोदा वर्मा चुनाव नहीं लड़ रही है, मुख्यमंत्री bhupesh baghel चुनाव लड़ रहे हैं, ये लगता है।
मैंने तो कोमल वर्मा को कहीं नहीं देखा, जहाँ देखे तो रमन सिंह ही लड़ाई, लड़ाई लड़ रहे हैं, या कभी इक्का दुक्का बृजमोहन अग्रवाल जी दिखाई पड़ गए। लेकिन देखें शिवराज सिंह भी आए हैं, कुलस्ते जी भी आए हैं, प्रहलाद पटेल भी आए हैं, तो कोमल जंघेल तो बिल्कुल दब से गए थे। और जहाँ तक के रोड शो में देखेंगे तो यशोदा वर्मा बिल्कुल हमारे सामने थी, हम लोग उसे पीछे खड़े हुए थे। तो यशोदा वर्मा हमारे कैंडिडेट है, प्रत्याशी के रूप में लड़ाई लड़ रही है और बहुत अच्छे से लड़ रही है।
मरवाही, चित्रकूट और दंतेवाड़ा, ये तीन उपचुनाव आपने जीते। ये चौथा उपचुनाव है जिसमें पहली बार केंद्रीय मंत्री यहाँ पर आए भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। खुद मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह ने मोर्चा संभाला। क्या इस उपचुनाव को भारतीय जनता पार्टी ज्यादा गंभीरता से लेने की कोशिश कर रही है? यहाँ के लोकल नेतृत्व पर भरोसा कम है इसलिए बाहर के नेताओं को लाया जा रहा है?
देखिए, जहाँ तक के चित्रकूट, वो हमारी अपनी सीट थी, हमारे विधायक सांसद बन गए, इसका सिर्फ वो पद रिक्त हुआ था। दूसरा दंतेवाड़ा तो भारतीय जनता पार्टी की सीट थी और उसमें भी उन्होंने पूरा ताकत लगाया और सहानुभूति लेने की कोशिश भी की गई। जहाँ तक कि मरवाही और खैरागढ़ की बात है तो दोनों जोगी जोगी कांग्रेस की सीट थी। जोगी जी के देहावसान के बाद मरवाही सीट खाली हुआ था और देवव्रत जी के निधन के बाद अभी खैरागढ़ सीट जो उपचुनाव हो रहा है, तो दोनों जो सीट है वो जोगी कांग्रेस के रहा है। तो भारतीय जनता पार्टी अभी अतिरिक्त ताकत लगाई है, इसका कारण मुझे समझ नहीं आया क्योंकि उसकी सीट थी नहीं और सीट बचाने के लिए लड़ रहे हैं, ऐसा तो नहीं। लेकिन जो आपने दूसरा से जो सवाल किया वही महत्वपूर्ण लगता है कि उन्हें राज्य के नेतृत्व पर विश्वास रहा नहीं। और ये बात लगातार पुरंदेश्वरी जी जब भी छत्तीसगढ़ आती हैं तो वो बोलती भी हैं कि अब कोई चेहरा नहीं रहा। तो रमन सिंह जी का मैं छोटा चेहरा हूँ, तो पुरंदेश्वरी जी का छोटा चेहरा भी नहीं है। तो इतनी बेइज्जती की गई है और इसका मतलब ये है कि उसके केंद्रीय नेतृत्व को प्रदेश के नेताओं पे बिल्कुल विश्वास नहीं है। इस कारण से दो केंद्रीय मंत्री और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री को वो भेजे।
आपका जब रोड शो हो रहा था तो एक बच्ची ने एक पोस्टर लगाया था, कका सत्रह को जिला बनी कि नहीं बनी, उसका एक जवाब भी आपने दिया था।
बिल्कुल, वो उस बच्ची ने खड़े होके वो पोस्टर लेके खड़ी हुई थी और मैंने उसको जवाब दिया, पक्का बनेगा, पक्का बनी, ये तो मैंने कहा।
सर, लोधी बाहुल इलाका है, पिछले बार के चुनाव का समीकरण हम देखें तो देवव्रत जीते थे, लेकिन कोमल जंघेल बहुत कम वोटों से सेकंड नंबर पर आए थे। डिसाइडिंग फैक्टर लोधी वोटर्स वहां पर होते हैं, आदिवासियों की जनसंख्या वहां पर पर्याप्त है, ओबीसी फैक्टर भी बड़ा है। लगातार चुनाव प्रचार आप गए हैं, छोटे छोटे इलाकों में भी आपने दौरा किया है, मुद्दे क्या नजर आ रहे हैं जो खैरागढ़ की जनता कांग्रेस पर विश्वास?
देखिए, वहाँ पिछड़े वर्ग की जनसंख्या बहुत अधिक है, आदिवासी, अनुसूचित जाति, इनकी भी संख्या पर्याप्त है। यदि पिछड़े वर्ग की जातियों में आप कहेंगे तो लोधी सबसे बड़ा है, साहू समाज भी है, फिर आप यादव समाज है, निषाद समाज है, दीगर और जो समाज हैं वो उनकी भी उपस्थिति है। लेकिन मूल रूप से जो बात कहेंगे, एक जो क्षेत्र है जो आदिवासी बहुल क्षेत्र है, जो जंगल का है, साल्हेवारा का क्षेत्र है, वहाँ लोग खेती भी करते हैं, लघु वनोपज भी संग्रहण करते हैं, तेंदू पत्ता भी तोड़ते हैं। दूसरा जो आप गंडई और छुई खदान की बात करें तो यहाँ बुनकर भी हैं और पान के भी आ, पान भी उगाते, खाने के जो पान है उसको भी उगाते थे। और खैरागढ़ आप कहेंगे तो कला और संस्कृति आप देखेंगे उसका विश्वविद्यालय पूरे एशिया का एकमात्र विश्वविद्यालय है जो वहाँ स्थापित है। तो बहुत सारे जो विशेषताओं से घिरा हुआ ये विधानसभा है, अपने अपने शहर के अपनी विशेषताएं हैं। और उसके बाद यदि सामान्य रूप से देखेंगे तो सबसे ज़्यादा किसान है। किसानों को सबसे ज़्यादा लाभ लाभ हमारे सरकार में मिला है, चाहे वो समर्थन मूल्य धान खरीदी की बात हो, चाहे राजीव गांधी किसान न्याय योजना की बात हो, चाहे पहले साल पच्चीस सौ रुपये खरीदने की बात हो। अब गोधन न्याय योजना का भी लाभ ले रहे हैं और राजीव गांधी भूमिहीन श्रमिक न्याय योजना के भी लाभ ले रहे हैं। पैंतीस किलो चावल भी मिल रहा है, चार सौ यूनिट तक की बिजली बिल आधा का भी लाभ मिल रहा है। तो ये जो शासकीय योजनाएं हैं उसका लाभ मिल रहा है। तो मैं समझता हूँ कि हमारे अन्नदाता हैं, हमारे जो मेहनत का मजदूर साथी हैं, आदिवासी हैं, अनुसूचित जाति के लोग हैं, वो हमारे सब साथ हैं।
देवव्रत सिंह जी कांग्रेस के सच्चे सिपाही थे सर, विधायक बने, उसके बाद एमपी बने, राष्ट्रीय प्रवक्ता की जिम्मेदारी भी कांग्रेस ने उनको दी थी सर। इसके अलावा युवा कांग्रेस में भी काफ़ी समय वो एक्टिव रहे सर। क्या लगता है सर, क्योंकि खैरागढ़ में इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय से बड़ा कोई विश्वविद्यालय नहीं, एशिया में अपनी तरह का पहला विश्वविद्यालय है। स्वर्गीय देवव्रत सिंह जी को सच्ची श्रद्धांजलि किस तरह से अर्पित होनी चाहिए ऐसा लगता है?
देखिए, इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय उन्हीं के परिवार के आ, महिला के नाम से है, तो उसके उसके नाम से है। लेकिन देवव्रत जी के जो स्मृतियां हैं उसे अक्षुण्ण करने के लिए प्रारंभिक तौर से तो हमने कहा कि खैरागढ़ में और उसके गांव जो उदयपुर है उसमें उसकी मूर्ति स्थापित करेंगे और बहुत सारी जो योजनाएं हैं उसके नाम से किया जा सकता है।
महल काफ़ी डिसाइडिंग फैक्टर रहता था सर इसके पहले के चुनाव में, लेकिन इस बार महल में ही आपस में काफ़ी कुछ फ्रैक्शंस नज़र आ रहे हैं। नरेंद्र सोनी को वहाँ से उम्मीदवार जनता कांग्रेस ने बनाया है सर, किस तरह से देख रहे हैं महल के वोटर्स, क्या कांग्रेस की तरफ तरफ डाइवर्ट होंगे ऐसा लगता
देखिए, देवव्रत जी मूलतः कांग्रेसी थे, आप पहले बता चुके हैं, और चुनाव के बहुत पहले वो जोगी कांग्रेस ज्वाइन कर चुके थे। अब वो उन्हीं के निधन के बाद उपचुनाव हुआ, तो अब जो उनके बच्चे हैं वो वो छोटे हैं, एक लड़की है एक लड़का है, तो दोनों अभी पढ़ाई कर रहे हैं। पारिवारिक थोड़ा सा विवाद ज़रूर है और उस विवाद को मैं समझता हूँ कि परिवार के लोग मिल के सुलझाएंगे और जहाँ तक के शासन प्रशासन की जो सहायता होगी और उसके बच्चों के जहाँ तक के बात है तो वो हमारे अपने परिवार के सदस्य हैं और उसके देखभाल और उसके भविष्य में जो भी मेरे से मिलने भी आए थे तब भी मैंने बच्चों से ही कहा कि मैं ना हमारे तरफ से आप हमारे परिवार के सदस्य हैं और जो भी देवव्रत की कमी को तो कोई पूरा कर नहीं सकेगा, लेकिन हम लोग भी परिवार के सदस्य हैं, कभी भी कोई बात होगी तो हम लोग सब साथ खड़े रहेंगे।
है? आखिरी सवाल सर, खैरागढ़ की जनता को मुख्यमंत्री bhupesh baghel क्या कहना चाहेंगे? चुनाव बहुत नज़दीक है, अगले कुछ घंटों में वोटिंग।
खैरागढ़ के चुनाव बहुत महत्वपूर्ण हैं और इस चुनाव में शासन की जो योजनाएं हैं और उसमें खैरागढ़ के मतदाताओं से मैं अपील करना चाहूँगा उन योजनाओं पर मुहर लगाएं।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया सर। हाँ, तो ये थे मुख्यमंत्री bhupesh baghel का साफ तौर पर कहना है कि खैरागढ़ जैसे ही जिला सत्रह सोलह तारीख को अगर रिजल्ट आता है, कांग्रेस का विधायक बनता है, सत्रह तारीख को जिला बनेगा और उन्नति के सोपान में खैरागढ़ आगे बढ़ेगा। और निश्चित तौर पर स्वर्गीय देवव्रत सिंह को सच्ची श्रद्धांजलि तभी होगी जब बेहतर काम वहां पर होंगे और निश्चित तौर पर सरकार उन बेहतर कामों को करती हुई वहां पर दिखाई भी देगी। कैमरा पर्सन अखिलेश पवार के साथ रायपुर से आदित्य नामदेव।